नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही aarohi kitchen पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज की जो रेसिपी है 26 जनवरी स्पेशल केक की रेसिपी है। इसे बच्चे भी बहुत आसानी से बना सकते हैं, बहुत आसान सी रेसिपी है। तो हमारे पास हरा कलर नहीं था तो उसे बनाने के लिए मैंने जुगाड़ लगाया। तो गैस पे रखा कढ़ाई में पानी डाल करके, और जब पानी गर्म हो गया तो इसमें डाल दिया हमने हरा कलर का टूटी फूटी। तो अब देखते हैं कि हमारा जुगाड़ कितने हद तक काम करता है। तो ये देखिए, इसे अच्छे से गर्म कर लिए हैं तो कुछ हद तक काम किया है और एक हरा कलर हमें मिल गया है। और अब हम इसे इसी के पानी के साथ भिगो करके साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और एक लेंगे मिक्सर जार जिसमें हमने चीनी पीसा है, 50 ग्राम चीनी पीस करके रख लिया है। और अब हम इसमें लेंगे पनीर को। तो 50 ग्राम मैं पनीर ले रही हूँ, सामग्री आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकती हैं। आप ज़्यादा बड़ा केक बना रही हैं तो उसमें चीनी भी ज़्यादा डल जाएगी और पनीर भी। इसमें कोई मलाई, कोई दूध, कोई बाहर के क्रीम की ज़रूरत नहीं है। बहुत आसानी से आपका केक का क्रीम बनके तैयार होगा। अब हम पनीर को पीस लिए हैं तो इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर। तो ये भी मैं 50 ग्राम डाली हूँ। आपने हमारी शॉर्ट वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा। तो ये देखिए, इसमें हम अच्छे से डाल देते हैं सारी चीज़ों को। और अब हम डाल देते हैं चीनी। तो चीनी थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं अगर ज़्यादा मीठा खाते हैं तो। तो इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये क्रीम बहुत टेस्टी लग रहा था सच में, और आप भी ट्राई करना तो बताना कि कैसा लगा। तो यहाँ पे हम इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। और अभी ये क्रीम पूरी तरह नहीं बन के तैयार हुआ है। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा क्रीम ना। तो चलिए इसमें कुछ फ्लेवर मिक्स करती हूँ। तो इसमें हम डालेंगे वनीला एसेंस का रोज़ जो फ्लेवर डालेंगे, थोड़ा सा रोज़ फ्लेवर। तो यहाँ पे सिर्फ कुछ बूंदें ही डालनी है, इस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होती है तो बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो आपका केक का टेस्ट जो है ख़राब हो जाएगा। तो जितना मैं बता रही हूँ उतना ही डालिएगा, कुछ बूंदें ही डालनी है और अच्छे से इनको मिक्स करना है। और अब हमें दो कटोरी चाहिए क्योंकि हमें अलग-अलग भागों में, तीन भागों में बांटना है। तो यहाँ पे हमने दो कटोरी में निकाल देने हैं और एक भाग मैं मिक्सर जार में ही रहने दूँगी। तो यहाँ पे अब हमें अपना हरा कलर तैयार करना है। तो ये देखिए, हरा कलर के लिए हमने मिक्सी में और चेरी के साथ ही पीस दिया पनीर को फिर से दोबारा। तो काम चलाने के लिए जुगाड़ू काम हमारा क्रीम हरा कलर का बन के तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे फूड कलर ऑरेंज कलर का तैयार करने के लिए। तो अच्छे से इन्हें मिक्स करते हैं और ये भी देखते हैं बहुत प्यारा कलर बन के तैयार हो गया है। ये देख सकते हैं आप, अच्छे से फेंटिए। आप जितना अच्छा क्रीम को फेंटोगे वो उतना ही हल्का बनेगा और उतना ही अच्छा क्रीम बनके आपका तैयार होगा। और अब हम यहाँ पे लेते हैं एक चौड़ा कल, जैसे चौड़ा प्लेट हो, थाली भी ले सकते हो। इसमें डाला है मैंने चार चम्मच दूध, ज़रा सा ही चीनी यानी कि आधा चम्मच, और इसमें भी कुछ बूंदे वनीला एसेंस का डाला है रोज़ फ्लेवर का। सिर्फ कुछ बूंदे ही अच्छे से मिक्स करेंगे। और मैं यहाँ पे टोस्ट ले रही हूँ, आप ब्रेड से भी बना सकती है। तो टोस्ट थोड़ा सा कड़ा होता है, कुरकुरा होता है, तो इसे अच्छे से सॉफ्ट करने के लिए दूध में उतना ही दूध लें कि ये सिर्फ ऊपर से सिके, ऊपर से यानी कि नरम हो जाए, अंदर से ना भीगे, ठीक है। तो ये अच्छे से भीगे नहीं, ज़्यादा ना भीगे। ब्रेड ले रही हैं तो सिर्फ चम्मच से उस पर आप दूध को डालिएगा, ऐसे डुबोइएगा नहीं। और देखिए एक अपना टोस्ट उठाएंगे और इस पे हम अपना ग्रीन कलर, हरा कलर डालेंगे। तो एक एक करके हम इसी तरह से अपने केक को तैयार कर लेंगे। ये देखिए, तो दूसरा लेते हैं और यहाँ पे वाइट कलर डालेंगे हम। तो इसमें सफ़ेद कलर के लिए हमने कुछ भी नहीं लिया है और इन्हें अच्छे से सेट करते जाएंगे। ये देखिए, अच्छे से इनको चिकना कर दीजिए, सेट कर दीजिए। और उसके बाद भी हम एक और उठाएंगे और उसके ऊपर हम अपना टोस्ट रख देंगे। ये देखिए, तो अब हम इसके ऊपर ऑरेंज कलर डालते हैं। तो आप इसी तरह से ब्रेड से भी बना सकती हैं और आप चाहें तो चार टोस्ट को नीचे का लेयर चार टोस्ट रख के बना सकती हैं और अलग-अलग पेस्ट्री तैयार कर सकती हैं। तो हम यहाँ पे अलग-अलग ही पेस्ट्री तैयार कर रहे हैं। तो ये देखिए, अच्छे से हम इसको सेट कर देंगे और इन्हें मन चाहा शेप दीजिए और अपने हिसाब से इनको कितना ज़्यादा सुंदर बनाना चाहती हैं तो बना लीजिए। अच्छे से हम इसको सेट करेंगे और इसे हम सिंपल ही ऐसे ही छोड़ेंगे। ये देख सकते हैं, इन्हें अच्छे से चिकना कर देते हैं। और हमारा केक कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितना प्यारा बनके तैयार हो गया है और यहाँ पे ब्रेड से भी आप इस तरह बना सकती हैं। उम्मीद करती हूँ रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें।